हेलो साथियों, हेलो दोस्तों, हेलो मेरी प्यारी सिस्टर, आपके लिए एक और पुनः एक अच्छी अपडेट लेकर के आ चुका हूँ। बीटीएससी दस हज़ार सात सौ नौ एन एम पर जैसे कि आप लोग को पता होगा कि इसकी मामला पटना हाईकोर्ट में चले गए हैं और पटना हाईकोर्ट में केस का मामला चला गया है। और आप लोग पिछले दिन केस के बारे में कुछ अपडेट भी आया था, हमने आपको जानकारी दिए थे और इस केस के बारे में बाईस जनवरी को केस सुने जाएंगे, ये भी अपडेट आप लोग को मोटे तौर पर मालूम होंगे। लेकिन क्या बाईस जनवरी को सुने जाएंगे, कितने यहाँ पर चांसेज है, कितने नंबर पर सीरियल लिस्ट में लिस्टेड हुआ, ये सारी जानकारी जानना भी आपके लिए ज़रूरी है। चलिए मैं आपको कंप्लीट जानकारी दिखाता हूँ। साथियों, आप लोग पटना हाईकोर्ट पर जाएंगे तो आप लोग खुद भी ये जानकारी देख सकते हैं। आपको इस वीडियो के माध्यम से भी पूरी जानकारी यहाँ पर दिखा रहा हूँ। साथियों, ये नोटिस आप लोग देख पाएंगे, पटना हाईकोर्ट की वेबसाइट पर जारी किया गया है। ये सीरियल नंबर देख पाएंगे, सॉरी केस नंबर देख पाएंगे और ये पंद्रह जनवरी को केस सुना गया था, आप लोग को मालूम ही होंगे। ठीक है, इसमें आप लोग को मैं बता दूं कि ये केस नंबर लिस्टेड हो चुका है तेईस नंबर पर। कितना सीरियल नंबर तेईस पर ये ये केस लिस्टेड हो चुका है और बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस के डेट में सुने जाएंगे। साथियों, ये केस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्यों इसलिए इम्पोर्टेंट है कि अब जो एएनएम एएनएम का इधर बीटीएससी इस पर वर्क भी कर रहे हैं, उधर पटना हाईकोर्ट पे मामला गया तो पटना हाईकोर्ट पिछले डिसीजन में दिया था कि इसका फाइनल रिजल्ट जो आउटकम होगा वो आपको आ, मतलब हाईकोर्ट के जो परिणाम होगा, हाईकोर्ट जो डिसीजन देंगे उसके अधीन होगा। यानी कि अगर बीटीएससी यहाँ पर रिजल्ट तैयार भी कर लेते हैं तो जब तक यहाँ पर पटना हाईकोर्ट का जो यहाँ पर डिसीजन है उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर करना होगा। तो इसलिए मामला बहुत ही अब यहाँ पर हो गया है कि अब पटना हाईकोर्ट का हम लोग को इंतजार करना पड़ेगा, है ना। तो कल के डेट में, सॉरी कल नहीं, बाईस तारीख के डेट में, बाईस जनवरी के डेट में तेईस नंबर सीरियल लिस्ट पर यहाँ पर लिस्टेड किया गया है। हम लोग का इंतजार है कि पटना हाईकोर्ट क्या डिसीजन देते हैं इसके बारे में और उसके अकॉर्डिंग क्या आगे की प्रक्रिया यहाँ पर करते हैं बीटीएससी, वो चीज़ अब आपको देखना होगा। तो इंतजार करते हैं बाईस जनवरी सीरियल नंबर तेईस पे और जैसे डिसीजन आएगा मैं आपको बताऊंगा। बता दूं साथियों, ये तेईस नंबर सीरियल पर है तो करीब करीब आप लोग समझिए कि बारह तो बज ही जाएगा इसका यहाँ पर केस सुनते सुनते। यानी कि इसका अगर बात करें डिसीजन तो शाम तक में हम लोग को कुछ जानकारी यहाँ पर मिलते हैं तो हम आपको ज़रूर से ज़रूर यहाँ पर जानकारी शेयर करेंगे। साथ ही अगर आपको इसी तरह की नई जानकारी अपडेट चाहिए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा आप अपने भाई चंदन के चैनल को, और आपको कंप्लीट जानकारी यहाँ से मिलते रहेंगे। ठीक है, चलिए इंतजार करते हैं पटना हाईकोर्ट का आदेश का कि यहाँ पर अपडेट निकल करके आते हैं। सभी को thank you.